कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूँ बी सुचरिता, हिंदी अध्यापिका, Talla Padmavati इंटरनेशनल स्कूल। आज हम आठवीं कक्षा की सातवीं पाठ को पढ़ने वाले हैं। पाठ का नाम जानने से पहले आपको कुछ बताना चाहती हूँ। मैं पाठशाला से घर जाते समय ऑटो स्टैंड में ऑटो के लिए इंतज़ार कर रही हूँ। तब एक अनजान आदमी आके मेरे बैग को चुरा के भागता है। मुझे कैसे जाना है वहाँ कोई भी दिखाई नहीं देता है। ओके, मैं चिल्लाया, फिर भी वो नहीं लेके आया है। वो भाग के चले गए हैं। कौन? चोर। मेरे बैग में मेरे फ़ोन, मेरे पैसे, पूरे सब कुछ है, मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है। तब मैं कैसे चलती हूँ? मैं अपने घर नहीं चल सकती हूँ ना। इतने में एक आदमी आता है, आके मुझे पूछता है क्या हुआ। पूछे तो मैं बताई, क्या बताई? मेरे बैग को किसी ने चुरा के भाग गया है, मेरे पास पैसे नहीं है फ़ोन करने के लिए, मेरे परिवार वालों को बताने के लिए मेरे पास फ़ोन भी नहीं है। तब वह आदमी मुझे अपना फ़ोन देता है। दिए तो मैं अपने परिवार वालों को फ़ोन करके ये सारी कहानी बताती हूँ। यहाँ क्या मालूम हुआ है आपको? यानी कुछ लोग ईमानदार लोग होते हैं, कुछ लोग चोर होते हैं, है ना बच्चों? यही विषय को कवि जी ने हमारे पाठ में हमको लेख के रूप में बताया गया है। हमारे कवि का नाम क्या है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी। उन्होंने हमारे पाठ में यही बात को बताया है। यानी पूरे पाठ में क्या बताया है? सच्चाई, ईमानदारी, प्रेम भाव और परोपकारी, दया, करुणा, ये सब गुणों के बारे में पाठ के रूप में हमें समझाया गया है। ओके, ऐसे भाव जो समाज का आदर आधार है। ओके, परिस्थितियाँ कितना भी परिवर्तन होने से ही हमें इनकी अस्तित्व कभी भी समाप्त नहीं होता दिखाई देता है। साथ ही लेखक ने और एक विषय को भी बताया गया है। क्या है? अच्छा ही हमारे हमें दिखाई देता है, बुराई भी दिखाई देता है, फिर भी हमें अच्छे काम करने वालों को देखकर ही जीवन को आगे बढ़ाना चाहिए। यही बात हमको हमारे पाठ में दिया गया है। आइए अब हम पाठ में जाएंगे। ओके, क्या निराशा हुआ जाए। ओके, पाठ का नाम क्या है? क्या निराशा हुआ जाए। क्वेश्चन टैग के रूप में दिया गया है ना पाठ का नाम। निराशा बोले तो क्या है?
निराशा बोले तो कोई आशा ना हो जाए, यानी हमें किसी के ऊपर आशा नहीं रहते है। उस क्यों नहीं रहता है, ऐसा नहीं रहना बोल के हमें बताया गया है हमारे पाठ के द्वारा। मेरा मन कभी कभी बैठ जाता है। यहाँ पे एक मुहावरे के रूप में दिया गया है, कभी कभी बैठ जाता है, यानी मेरा मन कभी कभी निराश होकर बैठता है। यह मेरा बोले तो कौन है? लेखक है। लेखक अपने बारे में हमें कुछ बता रहा है। समाचार पत्रों में ठगी, डकैती, चोरी, तस्करी और भ्रष्टाचार के समाचार भरे रहते हैं। आजकल हम समाचार पत्र में बहुत कई तरह के समाचार सुनते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं। उनमें से मुख्य रूप से ठगी बोले तो क्या है, चीटर के बारे में, डकैती बोले तो क्या है, डकैती बोलते हैं अंग्रेजी में भी, ओके, चोरी करने, थीफ लोगों को तस्करी, चोरी करने वाले, भ्रष्टाचार, करप्शन के बारे में ऐसे बहुत सारे कई समाचार पढ़ते रहते हैं। आरोप प्रत्यारोप, ओके, का कुछ ऐसा वातावरण बन गया है कि लगता है देश में कोई ईमानदार आदमी ही नहीं रह गया है। ऐसे समाचार को पढ़ते हैं हमारे मन में क्या सोचने में पड़ जाते हैं, हमारे मन में ईमानदार आदमी ही दिखाई नहीं दे रहा है आजकल के हमारे दुनिया में। हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से देख जा रहा है। सब लोगों के दिल में संदेह है। जो जितने ही ऊंचे पद पर हुए हैं उनमें उतने ही अधिक दोष दिखाए जाते हैं। जो लोग जितने ऊंचे पद में रहते हैं उनमें उतने सारे दोष दिखाई देते हैं, क्योंकि वो लोग ऐसे काम करते रहते हैं। एक बहुत बड़े आदमी ने मुझसे एक बार कहा था कि इस समय सुखी वही है जो कुछ नहीं करता, जो कुछ भी करेगा उसमें लोग दोष खोजने लगेंगे। मुझे एक आदमी ने, यानी यहाँ लेखक को एक आदमी ने बताया है कि जो कुछ भी नहीं करता है, सिर्फ आराम करते हैं, उन लोग कुछ भी गलतियाँ नहीं करते हैं। जो कुछ भी करेगा उसमें लोग दोष खोजने लगेगा। अगर वो कुछ काम करेंगे तो उस काम में दोष को देखेंगे, दोष को खोज लेंगे। उसके सारे गुण भुला दिया जाएगा जाएंगे और दोषों को बड़ा चढ़ाकर दिखाए जाने लगेगा। दोष किसमें नहीं होते, यही कारण है कि हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है, गुणी कम या बिल्कुल ही नहीं। स्थिति अगर ऐसी है तो निश्चय ही चिंता का विषय है। आजकल के ज़माने में हर एक आदमी में, हर एक व्यक्ति के अंदर दोष कंपलसरी रहता है, मगर हम दोष को ही खोज खोज रहे हैं। ऐसे ही रहे तो ये चिंता की विषय हो जाएगा।
क्या यही भारतवर्ष है जिसका सपना तिलक और गांधी ने देखा था? हमारा भारत देश में स्वतंत्र संग्राम में लड़ाई करने वाले जो कुछ भी सोचे हैं, जो कुछ भी देखे थे, वो यही है। भ्रष्टाचार, चोरी, डकैती, ऐसे ही वो लोग चाह, चाहते थे नहीं। यानी यहाँ पे तिलक, बाल गंगाधर तिलक, गांधी जी स्वतंत्रता लड़ाई में बहुत ज़्यादा ज़्यादा देर तक ब्रिटिश लोगों से लड़ाई कर चुके थे ना। रविंद्रनाथ टैगोर और मदन मोहन मालवीय का महान संस्कृति सभ्य भारतवर्ष किस अतीत के गहर में डूब गया। रविंद्रनाथ टैगोर, मदन मोहन मालवीय, ये भी क्या कौन थे? स्वतंत्र संग्राम में लड़ाई कर चुके थे। आर्य और द्रविड़, हिंदू और मुसलमान, यूरोपीय और भारतीय भारतीय आदर्शों की मिलन भूमि, मानव महासमुद्र क्या सूख ही गया। ये लोग हिंदू, द्रविड़, मुसलमान, यूरोपीय ऐसे लोग हमारे भारतवर्ष में दिखाई देते थे। एक महासमुद्र के रूप में हमारा भारत देश दिखाई देते थे। मेरा मन कहता है ऐसे हो नहीं सकता। हमारे महान मनीषियों के सपनों का भारत है और रहेगा। मेरे मन से हमारे महान मनीषियों बोले तो ये यही लोग स्वतंत्र संग्राम में लड़ाई कर चुके लोग, आजकल सेनाएं, सिपाहियों लोग हमारे भारत देश की रक्षा करने वाले सारे लोगों की इच्छा क्या है? सब लोग मिलजुल के ईमानदार से रहना है। यह सही है कि इन दिनों कुछ ऐसा माहौल बना है, हमारा दे भारत देश में ऐसा वातावरण बन गया है, ईमानदारी से मेहनत करके जीविका चलाने वाला निरीह और भोले भाले श्रमजीवी पीस रहे हैं। आजकल हमारे भारत देश में हर रोज़ रोज़ रोटी कमाने वाले लोग बहुत सारे लोग हैं। वो लोग ईमानदारी से काम करें तो उनके रोज़ी रोटी भी नहीं मिल पा रहे हैं। उन लोगों को मुश्किलियाँ हो रहे हैं। झूठ तथा फरेब का रोज़गार करने वाला फल फूल रहे हैं। झूठ से जो कुछ भी काम करते हैं उन लोगों का बहुत ही अच्छा संपत्ति मिलने वाले हैं। ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझ जाने लगा। सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के ही इससे पड़ी है। सच्चाई किन लोगों के साथ दे रहा है? भीरू, यानी भीरू बोले तो क्या है? ओके, टिमिड के जैसा लोग रहते हैं ना, उनके पास ही ये रह रहा है। क्या रह रहा है? संपत्ति। ऐसी स्थिति में जीवन के महान मूल्यों के बारे में लोगों की आस्था ही हिलने लगी। लोगों के श्रद्धा भी ऐसे विषयों पे ही रहने लगा है। भरत भरतवर्ष ने कभी भी भौतिक वस्तुओं के संग्रह को बहुत अधिक महत्व नहीं दिया है। भरतवर्ष ने भी भौतिक वस्तुओं के यानी पैसों को महत्व नहीं दिया था। उसकी दृष्टि से मनुष्य के भीतर जो महान आंतरिक गुण स्थिर भाव से बैठा हुआ है वही चरम और परम है। ओके, हमारे दुनिया में मनुष्य के लोगों के अंदर, मनुष्य के भीतर आंतरिक गुण किस तरह स्थित हो गया है? परम और चरम, यानी चरम और परम, लोभ, मोह, काम, क्रोध आदि विचार मनुष्य में स्वाभाविक रूप से विद्यमान रहते थे। मनुष्य के जीवन में ये लो, ये गुण स्थित हो गया है। क्या है? लोभ, परम चरम और लोभ, मोह, काम, क्रोध आदि ये सब उनके विचारों में स्थित हो गए हैं। पर उन्हें प्रधान शक्ति मान लेना मान लेना और अपने मन तथा बुद्धि को उन्हीं के इशारों पर छोड़ देना बहुत बुरा आचरण है। भारतवर्ष ने कभी भी उन्हें उचित नहीं माना है। भारत देश में रहने वालों लोग ऐसे रहने में उचित कभी भी नहीं माना है। उन्हें सदा संयम के बंधन से बांधकर रखने का प्रयत्न किया है। उन लोगों को एक साथ जुट जुटकर मिलने, मिलकर जीने के लिए प्रयत्न कर चुके हैं। परंतु भूख की उपेक्षा नहीं की जा सकती। ऐसा करने पर भूख की उपेक्षा, भूख बोले तो क्या है, हंगरी के लिए ने नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। बीमारी के लिए दवा की भी नेग्लेक्ट कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। और गुमराह को ठीक रास्ते पर ले जाने का उपायों का, उपायों की उपेक्षा नहीं की जा सकती है। गुमराह बोले तो क्या है, रोमिंग पर्सन्स यानी wandering on earth on evil path, उन लोगों को हम छोड़ नहीं सकते हैं, नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। हुआ यह है कि इस देश के कोटि कोटि दरिद्र जनों की हीन अवस्था को दूर करने के लिए ऐसे अनेक कायदे कानून बनाए गए हैं। यहाँ पे देखिए कोटि कोटि शब्द ऐसा बहुत सारे हमारे पाठ में आ गए हैं ना। ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं, द्वंद्व शब्द कहते हैं। समास में एक तरह का भाग, इसको हम क्या कहते हैं, द्वंद्व शब्द कहते हैं। ओके, यहाँ पे देखिए ऐसे अनेक कायदे कानून बन गए हैं। यहाँ पे कानून कायदे के रूप में भी कुछ बन गए हैं। क्या है वो? कृषि, उद्योग, वाणिज्य, शिक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति को अधिक उन्नत और सुचारू बनाने के लक्ष्य से प्रेरित है। आजकल के ज़माने में ओके कृषि के रूप में यानी एग्रीकल्चर के रूप में, उद्योग नौकरी के रूप में, कामकाज के रूप में यानी ट्रेड के रूप में, वाणिज्य बोले तो ट्रेड के रूप में, शिक्षा एजुकेशन के रूप में, हेल्थ के रूप में पूरे ये स्थित हो गए हैं। क्या है कानून कायदे? कान बिना कानून से, रूल्स एंड रेगुलेशन से ये भारतवर्ष ठीक से नहीं चलने वाले हैं।
उनका मन सब समय पवित्र नहीं होता। ये लोग, इन लोगों का मन हमेशा सच नहीं, साबित नहीं कर सकते हैं। प्राय वे ही लक्ष्य को भूल जाते हैं। वो अपने काम करते हुए अपने लक्ष्य को कभी-कभी भूल जाते हैं, अपनी ही सुख सुविधा की ओर ज़्यादा ध्यान देने लगते हैं। वो लोग काम करते ही, करते हुए भी क्या देखते हैं, उनके फ़ायदा को, फ़ायदा के बारे में सोचते रहते हैं। भारतवर्ष सदा कानून को धर्म के रूप में देखता आ रहा है, मगर भारत देश सदा हमेशा धर्म को सा, साबित करने के लिए सब लोग पालन करने के लिए ही सोचता रहता था। आज एकाएक कानून और धर्म में अंतर कर दिया है, मगर आजकल भारतवर्ष में सडनली क्या कर चुके हैं, कानून और धर्म में अलग कर चुके हैं। धर्म को धोखा नहीं दिया जा सकता, कानून को दिया जा सकता है। बहुत सारे लोग कानून को धोखा करके बहुत सारे काम, कई तरह के काम करते रहते हैं, मगर धर्म को धोखा नहीं दे सकता है, क्योंकि लोग भगवान को मानते हैं ना। अगर हम धर्म का पालन नहीं करें तो, अधर्म का काम किए तो हमें भगवान शिक्षा देगा, ऐसा सोच के वो लोग धर्म का पालन करने के लिए सोचते हैं। यही कारण है कि जो लोग धर्म भीरू है, धर्म भीरू बोले तो क्या है, धर्म भीरू बोले तो क्या है, जिससे धर्म छूटने का भय हो, यानी अधर्म से डरने वालों को धर्म भीरू कहते हैं। Okay, compulsory the person will irreligious act. उसके बाद वे कानून की त्रुटियों से लाभ उठाने में संकोच नहीं करते हैं। कानून की में गलतियों को, गलतियों से लाभ भी उठाने के लिए वो तैयार रहते हैं। इस बात के पर्याप्त प्रमाण खोज जा सकते हैं कि समाज के ऊपरी वर्ग के ऊपरी वर्ग में चाहे जो भी होता रहा हो, भीतर भीतर भारतवर्ष अब भी यह अनुभव कर रहा है कि धर्म कानून से बड़ी चीज़ है। लोगों का मानना है कि भारतवर्ष में इन लोगों का मानना है कि धर्म ही कानून से बड़ी चीज़ है, ला ही सबसे बड़ी है, यानी रिलीजन से भी बड़ी है। अब भी सेवा, ईमानदार, सच्चाई और आध्यात्मिकता के मूल्य बने हुए हैं। धर्म ही कानून से बड़े होकर चल रहा है, राज भारतवर्ष में राज चल रहा है। किस किस तरह सेवा, ईमानदारी, सच्चाई और आध्यात्मिकता के रूप में बने हुए हैं। वे दब अवश्य गए हैं, लेकिन नष्ट नहीं हुए। आज भी वह मनुष्य से प्रेम करता है। आजकल भी सब लोग मनुष्य एक दूसरे से प्रेम करता करते रहते हैं।
झूठ और चोरी को गलत सम, समझ समझता है, दूसरे को पीड़ा पहुंचाने को पाप समझता है। सब लोगों को धर्म के बारे में जानकारी है, एक दूसरे को प्यार करते हैं और गलत क्या है सही क्या है जानते हैं और दूसरों को पीड़ा, दूसरों को पेन पहुंचाने में तैयार नहीं रहते हैं। हर आदमी अपने व्यक्तिगत जीवन में इस बात का अनुभव करता है। सब लोग, हर एक व्यक्ति और एक मानव अपने जीवन में इसका अनुभव करता है। समाचार पत्रों में जो भ्रष्टाचार के प्रति इतना आक्रोश है, इतना आक्रोश है, वह यही साबित करना है कि हम ऐसी चीज़ों को गलत समझते हैं और समाज में उन तत्वों की प्रतिष्ठा कम करना चाहते हैं जो गलत तरीके से धन या मान संग्रह करते हैं। दोषों का पर्दाफाश करना बुरी बात नहीं है। दोषों के बारे में हमें जानना चाहिए, वो बुरी बात नहीं है। बुराई यह मालूम होती है कि किसी के आचरण के गलत पक्ष को उद्घाटित करके उसमें रस लिया जाए। जो कुछ लोग बुराई का काम करते हैं उनमें हमें इंटरेस्ट नहीं दिखाना चाहिए और दोषोद्घाटन को एकमात्र कर्तव्य माना मान लिया जाता है। बुराई में रस लेना बुरी बात है, बुराइयों में इंटरेस्ट लेना बहुत ही बुरी बात है। अच्छाई में उतना ही रस लेकर उजागर ना करना और भी बुरी बात है। अच्छाई में बुरी बात पर इंटरेस्ट दिखाना भी बहुत ही बुरी बात है। सैकड़ों घटनाएं ऐसी घटती है जिन्हें उजागर करने से लोग चित्त में अच्छाई अच्छाई के प्रति अच्छी भावना जगती है। एक बार रेलवे स्टेशन पर, यहाँ पे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने एक कहानी उनके द्वारा बताया गया एक कहानी देखिए। एक बार वह रेलवे स्टेशन पर टिकट लेते हुए गलती से मैंने दस के बजे, एक बार हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रेलवे स्टेशन में टिकट लेते समय दस रुपये के बदले सौ रुपये देता है, दिए तो तब टिकट कलेक्टर भी लेके जाता है। फिर कुछ देर के बाद वह आके, आजकल टीसी बोलते हैं ना हम, टीसी एक डिब्बे से और एक डिब्बे में बदलते बदलते रहते ना, इनके पास दस रुपये के बदले सौ रुपये लेके चले जाता है। कुछ देर के बाद वह फिर वापस आके उनको नब्बे रुपया वापस देते हैं, क्योंकि वो उसको बाद में पता चलता है, अरे वो पैसेंजर गलती से मुझे दस के बजाय सौ रुपये दिए हैं, मुझे फिर उसे नब्बे रुपया वापस देना है सोच के फिर वापस आके उसको नब्बे रुपये दे के चले जाता है। यहाँ पे उस व्यक्ति का ईमानदारी हमें दिखाई दे रहा है ना, है ना, ना है, है ना।
कैसे कहूँ? हम कह सकते हैं ना, दुनिया से सच्चाई और ईमानदारी लुप्त हो गई है या नहीं? नहीं हो गई ना? है अभी भी सब लोगों में, कुछ लोगों में ईमानदारी है। ईमानदारी ईमानदार होने के कारण ही वह टीसी वापस आके उसे पैसे वापस दे के चले जाते हैं ना। और एक और एक कहानी भी हमें बताता है। क्या है बताया गया है। एक दिन लेखक अपने परिवार के साथ, पत्नी और अपने बच्चों के साथ बस में सफ़र कर रहे थे। तब वह बस एक सुनसान जगह में जाके रुकता है। तब तुरंत कंडक्टर नीचे उतरकर भागने में, भागने के लिए कोशिश करता है। तब बस में जो कुछ भी लोग रहते हैं ना, वो लोग क्या करते हैं मालूम है? कंडक्टर को पकड़कर मार, मारने लगते हैं। तब यह हमारे लेखक जी नीचे उतरकर उनको रोकने के लिए कोशिश करता है। फिर भी वो नहीं मानते हैं, वो लोग चले जाते हैं। कौन वो पैसेंजर्स एक जगह पे जाके बैठता है और फिर ड्राइवर को जाके मारने के लिए कोशिश करता है। यहाँ ड्राइ ड्राइवर को पीटने के लिए कोशिश करता है, मगर लेखक उसको एक जगह पे बिठाता है। किसको? ड्राइवर को एक जगह पे बिठाया। तो तब इतने में एक साइकिल पर एक आदमी आता हुआ, एक बस में, एक खाली बस में एक आदमी आता हुआ दिखाई देता है। कौन है ये? बस का कंडक्टर है। एक खाली बस को लेके बस स्टैंड जाकर एक काली बस को लेके आके यहाँ पे देखिए हमें चित्र में दिखाई देता है। काली बस स्टैंड बस स्टैंड जाकर काली बस को लेके आके ये पूरे सवारियों को उसमें बिठा के फिर बस स्टैंड लेके चले जाता है। और उसके साथ साथ कंडक्टर कुछ खाने ची, खाने पीने के चीज़, दूध और पानी का इंतज़ाम भी करता है। या देखिए उसने क्या किया है, कंडक्टर ने क्या किया है। कंडक्टर को बहुत सारे लोग मारे हैं, फिर भी वो लोग पैसेंजर के, उन्होंने पैसेंजरों के बारे में सोचकर क्या किया था, एक काली बस को लेके आके पूरे लोगों को उसमें बिठा के बस स्टैंड पहुंचाता है। यानी इसमें भी उसका ईमानदारी दिखाई दिया है ना। यही है हमारी पाठ। ओके, अब आपको समझ में आ गए है ना। अब कवि क्या कहता है, मेरे मन निराश होने की ज़रूरत नहीं है। अब इन लोगों में मनुष्यता और ईमानदारी, प्रेम, ये सब मुझे करुणा, परोपकार की भावना दिखाई दिया है। ये अब मैं निराश नहीं हो जाता हूँ। ऐसा कह के हमें भी निराश ना होने की आशा रखने के, ज़िंदगी में आशा रख के जीने के लिए हमें ये पाठ के रूप में बताया गया है। ओके ना बच्चों, समझ गए ना पूरे पाठ? धन्यवाद चिल्ड्रन।